तो भाई क्या खाया है कभी फ्राइड राइस स्टाइल पुलाव, जो सिर्फ़ और सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर बना हुआ है। और ये डिश बहुत ज़्यादा अच्छी है क्योंकि ये डिश मैंने एक बार अपनी फ्रेंड के घर पे खाया था, उसकी मम्मा ने बनाया था, बहुत भाई बहुत ज़्यादा अच्छा बना था। तो मैंने सोचा एक बार घर पे ट्राई करके देखते हैं। तो भाई सच में ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग बना था और ये बहुत ज़्यादा डिलीशियस पुलाव है और ये बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल पुलाव है। अगर आपको घर पर ट्राई करना है तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा पुलाव। तो भाई जब मैं प्लेट पर डाल रही थी ना ये पुलाव, क्योंकि ये इसकी खुशबू भी बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है और ये बहुत ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। इसके चावल एकदम अलग-अलग है। तो चलिए बनाते हैं अपना पुलाव जो सिर्फ है पंद्रह मिनट के अंदर। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी में पनीर। और हाँ, अगर आपको पनीर ज़्यादा पसंद हो तो आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है एक कटा कटा हुआ टमाटर, एक कटा हुआ प्याज और यहाँ पर मैंने एक कटोरी में लिया थोड़ा सा हरा मटर। तो आज हम बनाने वाले हैं शाम के बचे हुए पुलाव चावल। हाँ भाई हाँ, शाम के बचे हुए पुलाव वाले चावल से पुलाव। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ रिफाइंड वाला तेल। अगर आपको थोड़ा सा बटर या फिर कुछ और यूज़ करना है तो आप यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं डाल रही हूँ अपना पनीर और हमें पनीर को थोड़ी देर तक फ्राई करना है हल्का हल्का सा, ताकि वो ज़्यादा टाइट ना, ना हो। तो यहाँ पर मुझे जितना पनीर डालना है उतना मैं पनीर डालकर इसे फ्राई कर लेती हूँ पाँच मिनट तक अच्छे से, ज़्यादा देर तक हमें फ्राई नहीं करना है। तो यहाँ पर हमारा पनीर फ्राई हो चुका है, तो मैं इसे कटोरी में निकाल कर रख लेती हूँ। और उसके बाद हम इसमें फ्राई करेंगे अपने बचे हुए तेल में मटर को फ्राई करेंगे पाँच मिनट के लिए, उनको भी ज़्यादा हम देर तक फ्राई नहीं करेंगे। तो चलिए डालते हैं अपने हरा मटर जो मैंने पहले से एक कटोरी में निकाल कर रखा था। तो अब मैं इसे पाँच मिनट तक फ्राई करती हूँ। अगर आपको ज़्यादा मटर पसंद तो आप थोड़े से ज़्यादा मटर डाल सकते हैं। तो हमें इसे ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है, वरना हमारे जो मटर है वो टाइट हो जाएगा। तो चलिए अब इसे भी जल्दी से एक कटोरी में निकाल कर रख लेते हैं। यहाँ पर मैंने अपने सारे मटर को निकाल कर रख लिया है। तो चलिए अपने अगले स्टेप में, तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है और यहाँ हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। तब तक मैं इसमें डाल रही हूँ कड़वा तेल। और अब हम इसमें डालेंगे अपना जो हमने कटा हुआ बारीक कटा हुआ प्याज लिया था। अब मैं इसमें प्याज डालूंगी क्योंकि हमारा तेल गर्म हो चुका है। तो अब जल्दी से इसे पाँच मिनट तक ही फ्राई करना है जब तक हमारे प्याज में अच्छा सा ब्राउन कलर आ जाए। तो अब हमारा प्याज पक चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ अपना कटा हुआ टमाटर। जहाँ पर मैंने एक टमाटर लिया, अगर आपको ज़्यादा बनाना हो तो आप थोड़े से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। तो पाँच मिनट तक इसे ऐसे करने के बाद हम इसमें डालने वाले हरे मिर्च।
आपने हर स्टाइल से तो पुलाव खाया होगा, पर इस स्टाइल से पुलाव कभी नहीं खाया होगा आज तक। तो चलिए जल्दी से जल्दी जल्दी बनाते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ अपना tejpatta. तो अब मैं डालने जा रही हूँ हरा मटर जो मैंने फ्राई किया था। उसके बाद हम डालेंगे पनीर करके पहले से रखा हुआ था, तो अब इसमें डाल रहे हैं अपना पनीर। उससे अब हम जल्दी से मिक्स करते हैं अच्छी तरीके से, सिर्फ दो दो से तीन मिनट के लिए। तो हम मैं इसमें डाल रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च, क्योंकि मैंने पहले से ही हरी मिर्च डाली थी। अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर अपने आधी चम्मच धनिया पाउडर। यहाँ पर मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा नमक। तो अब इसे जल्दी जल्दी से फ्राई करते हैं पाँच मिनट के लिए। और हाँ, हमें इसे एकदम लो फ्लेम पर पकाना है। तो अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ जो हमारे शाम के बचे हुए पुलाव वाले चावल थे। यहाँ पर मैंने अपने सारे चावल डाल लिए हैं, तो अब जल्दी से इसे मिक्स करते हैं। तो यहाँ पर हमें पाँच से दस मिनट तक के लिए चम्मच को ऐसे चलाते रहना है, अपने चावल को अच्छी तरह से मिक्स करना है और उसके बाद इसे हाई फ्लेम पे करके दस मिनट के लिए छोड़ देना है। तो भाई दस मिनट बाद देखिए मैंने कैसे किस तरह से हमारे पुलाव लग रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं, उसमें खुशबू भी बहुत प्यारी आ रही है। अगर आप थोड़ा सा कुछ और अलग से ऐड करना चाहें तो आप ऐड कर सकते हैं, वरना इस तरह से बनाइए तो और भी अच्छा लगेगा। तो चलिए जल्दी से अपने इसे प्लेट पर डालते हैं। यहाँ पर अब मैं डाल रही हूँ अपने पुलाव। वाह, आप देख रहे हैं कि इसकी तो भाई लग रहा है ना हमारा पुलाव एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा। तो भाई इसका कलर भी बहुत प्यारा आया है, ये बहुत अच्छी लग रही है देखने में। तो आप प्लीज़ एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा घर पर, अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, और आप ज़रूर बना के देखिएगा और जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।